नारी जाती के लिए वर्दान है आरती की बस यही पहचान है नारी जाती के लिए वर्दान है आरती की बस यही पहचान है आरती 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 यह है आरती नारी जाती के लिए वर्दान है आरती की बस यही पहचान है मेरम चाहिए मेरम चाहिए सपना आगए? अब नहीं आए अच्छा देखा तुम जा छे बजने वाले है मुझे तो कप्डे बदले भी एक हंता हो गया वो तो हमेशा चार बजे से पहले आजाती है आज क्यों नहीं आए कहा रहे लोगी? आए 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 मैं रतना बोल रही हूँ सपना की सिस्टर नुस्ती दीदी कैसी है आप? मैं तो ठीक हूँ अच्छा एक बात पताओ सपना तो नहीं आए तुमारे घर मेरे हाँ तो नहीं आए शायद वंदना की घर ना हो वंदना की घर और इस वक्त तुम्हें कैसे मालूँ कर्द मुझे वंदना का फोन आया था वो बता रहे थी कि सपना अस बताव का था ना उसी के साथ खाएगी आप नहीं तुम्हें वंदना की घर पता करके बताओं आए आशात भी रिया ली ग्रेट फोन तहरे सु शुक्रिया की क्या बात है बस आप फोन रखें मैं सपना का मालूं करके फॉरन आपको फोन करती हूँ हलो हाँ पेया कुछ पता चला दीदी सपना तो मनना के गड़ गई ही नहीं गई आपको पता है आपको पता है हलो हाँ शपना सपना तो नहीं आई तुमारे कार क्या कहां नहीं आई ओके सपना का कुछ आता पता मालूं है क्या तुम्हें कहीं दिन से नहीं मिली क्या तुम्हें कहीं दिन से नहीं क्या आ रही नहीं आफ जल शे नहीं उत शेंग तुम्हें रही ही यह जए यह पापा अप्रिया की रसम करके अभीत्य कंबाला से नहीं करते है पाते रो गई है तो आ जाना चाहिए था हुम्हें और ये चुन्नू और मामा ये भी पता नहीं कहां रह रह रहा है सारा दिन उनको घुमालो कर दिनको नहीं का रहा है कर दो ब्रावा पुम्हें कर फ़ीर कर दोत दो आए आना दो आना दो तो नहीं तो जे नहीं आज मैं बहुत खुश था इस सुभा सुभा आर्थी कोस्मेटिक स्टोर जाकर आर्थी का दीदार करूँगा वाँ पहुंचा पर मेरी बतकिस्मती दीपक वहाँ पहले ही आचुका था आर्थी दीपक को महबब भरी निगाहों से देख रही थी वाँ कोई मुझसे मेरी महबबच छीन ले यह मुमकिन है पिटेज य जस्ट इम पोसीबल चुनू बेहेवियर सेल यू किसी की डारी नहीं पडा करते संगें पी डारी तुम्हारी थो नहीं हो सकती तो फिर गरम क्यो नहीं हो मैंने कब कहा कि यह डारी मेरी है, और फिर यह डारी किसी की भी हो, बिना इजादत किसी की भी डारी परना बहुत बुड़ी बात है तो तुम क्या इसकी आरती उतार निगलिया लाइथी? उचल कभाब! आज़ी में तुम्हारे दोस्त की अचानक मौतका, बिहुत अपसूस, बिहुत गाद, यह वरी बदकिस्वती है कि यह हाथसा मेरे खर हुआ, अगर यह सब कैसे हुआ, क्यों हुआ, मैं अज़ तक नहीं समझ पाया, इसलिए मैंने यह फैसला भगवान पर छोड़ दिया है, यह सच है आरती कि मैं तुमसे महबबत करता था, करता हूँ और करता रहूँगा, अगर मेरी महबबत में कोई खोट, कोई गर्स नहीं है, एक बात और, मैंने तुमसे हुई अपनी पहली मुलाकात में ही यह तैकर लिया था, कि शान्ती, सहायता, समीती की देखभाल का सारा काम मैं तुम्हें सौप दूँगा, क्योंकि मुझे यकीन था, तुमसे अच्छा कोई और काम ये करी नहीं सकता, मेरी ये राए, ये इरादा, अभी भी बदना नहीं है, इसलिए मैं कानूनी तौर पर तुम्हें ये सब कुछ सौप रहाँ, मुझे यकीन कि तुम मेरे जस्पे को इस सब बक्षोगे, ये तुम्हारा मुझ पर एहसान, तुम्हारा करम होगा, करुम म одном है है ये झाहते हैं, ये तुम्हारा सकता, करुम्हारा कर अपनी कि तुम्हारा मुझे बढें थन्सकी कित्क पर दुम्हारा करिय मैं की तुम्हारा करता है। आल्यू, हाँ, जम्ना से सरा बात करा दीजिए? हाँ, जम्ना, तुम थोड़ी तेर के लिए मेरे खारा चाओ, मुझे तुम से बहुत सरूरी बात करने हैं। ठीक है। हुअ, जम्ना, चलाओ, जम्ना, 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 öğइव आझाट, कि बोड़ीे,टार कहा था aconteceu। चुपाव, नोचाव! तो चामी साता आथावज लाट चाव, अधर चाव तिवराबसे जूराबसे जूरी सीया सली मैं विख्टिदी कि अरतिए किया औरकोंगそれ कि आए कि उना है औरे लगा जो रहरा बाड़ टकु कर दुआ है प्वार डिला प्वार में बार दो एक टूरे को बार चाल जानती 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 है जानती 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 है दीरज रखो जमना, उद्रत के घर में देर है, अंधेर नहीं है, तुमारे राजेश बाबु जल्दी ही छोड़ जाएंगे सच आरती जी, आपके मुँ में घी शकर, भगवान करें आपकी बात सच हो, आप मेरा विश्वास कीजिए, मुझे तो अब वो घर काटने को दोड़ता है तुम बिल्कुल फिक्र मत करो जमना, तुम मुझे सिर्फ इतना बताओ, क्या मुझे इस सब की जानकारी सपना से लेनी होगी इसकी कोई जरूरत नहीं, इन सब के बारे में मुझसे जादा कोई नहीं जानता क्या कह रही हो? अरे तुम्हे कापवर कैसे मालम पड़ा ये सब? प्लीज मुझे बताओ जमना ये सब उस समय हुआ जब आज सुभा रतना में साब राजेश बाबु के घर आई अरे अरे अंकर आप बिल्कुल फिक्र ना करें मुझे पूरी उमीद है कि आज हम ये के चीज चाहेंगे और राजेश को बाईज़त रिहा कर दिया जाएगा आज फैसला हो जाएगा? जी हाँ, ये जज़ केस को बहुत जुल्दी निप्टाने में बहुत मशूर है अंकर, कोट का वक्त होने वाला है, मैं आप चलती हूँ, आप ती ज़रा जल्दी पहुँचे अच्छे बीटी अबुजी नाचता बनाओ मन नहीं करना जमना हाँ, दौा करना जाम का खाना बेटे के साथ घर पर रिखाओ माँ भवानी, तुझे मेरी कसम, दिखा दे अपना चमतकार निकाल दे राजश बाबु को जेल से बाहर इस सूने घर को फिर से आबाद कर दे माँ तेरे तो अनेकों हाथ है माँ, तेरे लिए तो ये मामुली सी बात है इस दासी के दिल की मुराद पूरी कर दे मा, पूरी कर दे अले रे रे, ऐसे दुखी समय में इन बेजान पौदों पर किसी की नज़र नहीं पड़ी कैसे पीले पड़ गए हैं बेचारे, मुझे इसी वक्त इन में पानी देना चाहिए भगवान बेजानों की बहुत सुनता है, उनकी आत्मा को शांती मिलेगी तो मेरे साथ ये भी भगवान से दुआ मांगेंगे, राजेश बाबु जल्दी छूल जाएं क्या हाल हो गया है आज शाम एक रिस्क्रों में मैंने आर्थी को दीपक से घुल मेलकर बाते करते देखा आर्थी के ये अंदाज मुझे पागल कर देंगे, जो दीपक आर्थी को रोशनी बक्षे मैं वो दीपक ही बुजा दूगा एम-एम डाल में जरूर कुछ काला है आप क्या करो बाबु जी तो गए और शाम तक ही लोटेंगे हो सकता है ये एम-एम इस डाइरी का मालिक यही दीपक बाबु का कातिल हो मुझे आर्थी में साब को फोन करके सर बताना चाहिए मुझे आर्थी में साब कर बाबु मुझे आर्थी में साब कर बाबु मुझे आज सफाई करते टाइम ये एक अजीब से पुरानी सी डाइरी मिले गंबले से वो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ क्या आप इस वर्द घर आ सकती है जी मैं आपका इंतिजार करूँगी मैंने ये डाइरी देखकर सूचा मा भवानी कृपा कर रही है इस सबूत से राजिश बाबु छूट जाएंगे सपना मेम साब और मैं इस सबूत को पाकर बहुत खुश थे मैं बार-बार इस डाइरी को देख रही थी और सपना मेम साब इसे मजबूती से थामने की कोशिश कर रही थी वो बार-बार स्कूटर वाले को कह रही थी कि वो और तेज चले उन्होंने रास्ते में मुझे घर पर उतारा और फिर वो फाइल और डाइरी लिए कोट की तरफ बढ़ दे मैंने सोचा था मा की कृपा से आज तो सब अच्छा ही होगा लेकिन बदकिस्मती ने हमारा साथ नहीं छोड़ा रास्ते में सपना मेम साब का एक्सिडेंट हो गया फिर पीछे से एक तेजी से भागती हुई बस आई और स्कूटर से आगे निकरने की चकर में स्कूटर को उलड़ती हुई चली गई पता नहीं इन कमबकत ड्राइवरों को दूसरों की जान से खेलने का क्या शौक है फिर क्या हुआ जमना सपना को जादा चोड़त नहीं आई किसी राज चलते ने सपना मेम साब को हस्पताल पहुँचाया उन्होंने वहां से मुझे फोन किया और फॉररन हस्पताल आने को कहा मैं जट से हस्पताल पहुँच गई मेम साब के पाउं पर पलस्तर चड़ाय जा चुका था मैं तो घबरा गई सपना मेम साब को इन कागजाद और डायरी की फिकर थी उन्होंने प्यार से मेरे कंदे पर हाथ रखते हुए कहा कि ये कागजाद आपको और ये डायरी रतना मेम साब को दे दू ताकि आप दोनों पर सचाई खुल सके लेकिन किसमत का लिखा कौन टाल सकता है देवता स्वरूप आदमी को सजा हो गई जमना तुम बिलकुल फिकर मत करो सब ठीक हो जाएगा अब तुम जाओ अब तुम जाएगा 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 लिके खुश्यों के ख़ताने बेशुमार आ गया अब तुम जाएगा जिसका था मुझे इंतिजार अर नजर तेरी तरफ उठने लगी दिल हुए है बेकरार लेके फ़च्यों के ख़ताने बेशुमार तेरे आने से तेरे आने से हुई महविल जवा चेहरों पे आई खुशियों की बहार तेरे गालों में गुलबों की हसी तेरी आगों में जरबों का फुमार लेके खुशियों के खजने बेशुमार आ गया जिसका था मुझे इंतिजार हर नजर तेरी तरफ उठने लगी दिल हुई है बेकरार लेके खुशियों के खजने बेशुमार आए मेरे जाने जिगर जाने बहार हर जनम तुझ पे करूँगा मैं निसार मेरी जाने बुमस्कुरा के दे तेरे दिल पे है मेरा ही इख्तियार लेके खुशियों के खजने बेशुमार आ गया जिसका था मुझे इंतिजार अर नजर तेरी तरफ उठने लगी दिल हुए है लेके खुशियों के खजने बेशुमार नारी जाती के लिए वर्दान है आरती के बस यही बहचान है आरती आरती यह है आरती नारी जाती के लिए वर्दान है आरती की बस यही पहचान है